जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने channel Kiran Vlogs and Gyan की बातें चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा माता काली की कृपा आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। आज हम बात करने वाले हैं कि जब माँ की पूजा करते हैं, काली माँ चाहे किसी भी देवी माँ का पूजा करते हैं, तो शरीर में दर्द शुरू क्यों हो जाता है? कितने भक्तों का कमेंट में प्रश्न आते हैं कि ये दर्द शुरू क्यों हो जाता है जब हम जाप करते हैं, पूजा करते हैं और जप करते हैं, विशेष रूप से तो हमारे घुटनों में दर्द होना शुरू हो जाता है। तो कई लोग ऐसे होते हैं जिनके तो कंधों में दर्द शुरू हो जाता है, छाती में दर्द शुरू होना या सिर में दर्द शुरू हो जाता है, हाथ पैर उठते नहीं हैं, एक बार बैठ गए उसके बाद उठते ही नहीं है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्या कारण है जिससे पूजा पाठ तो हम कर रहे हैं, अपने भले के लिए हम पूजा पाठ कर रहे हैं, सर्व शक्ति प्राप्त कर रहे हैं, शांति के लिए, उससे हमें क्या होता है, है ना? पूजा पाठ करते हैं, हमारे शरीर में जो वो दर्द शुरू होना शुरू हो जाता है, दर्द का का क्या कारण है, इसके बारे में बताने वाली हूँ वीडियो में, तो ध्यान से सुनिएगा बारीकी से, ताकि आपको ये चीज़ समझ में आए। क्योंकि अधिकतर लोग को ये पता नहीं होता है कि पूजा करते समय ऐसा बार बार आपके साथ क्यों हो रहा है। आप इसको क्या समझते हैं, क्या संकेत है ये, इसको समझ समझ ही नहीं पाते हैं। तो बहुत बारीकी से मैं आपको इन चीज़ों के बारे में बता बता रही हूँ। और आ, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, साथ में बेल आइकन घंटी को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि आने वाली कोई भी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। तो पाठ भक्ति से जुड़ी वह सबसे पहले आपको प्राप्त होगा, ठीक है। भक्ति, ठीक है, पूजा पाठ भक्ति के बारे में मैं वीडियो बनाती हूँ, वो वीडियो तुरंत आपके पास पहुँच जाएगा। जब आप पूजा पाठ करते हैं और अगर आपके शरीर में कोई प्रेत बैठा है, ठीक है, जब आप पूजा पाठ करते हैं और अगर आपके शरीर में कोई प्रेत बैठा है, दर्द उन्हीं के बढ़ते हैं, दर्द उन्हीं के शरीर में होते हैं जिसके शरीर में कोई प्रेत बैठा होता है। प्रेत अलग-अलग जगह पर बैठा होता है। आपके शरीर में कभी वो आपके कंधों पर बैठा होता है, किसी के घुटनों पर बैठा होता है, किसी के जो नाभि होती है ना, अधिकतर जो माता बहनों की नाभि होती है ना, नाभि पेडू उस उसके नीचे बैठा होता है। जो गंदे प्रेत होते हैं या फिर जो चुड़ैल होती है, गंदी होती है, वो हमारे नाभि से नीचे बैठती है। मतलब माता बहनों के और वहाँ पर परेशानियों से उत्पन्न करती है, ठीक है। परेशानी वहाँ पर बढ़ा देता है, बच्चे को ख़राब करना, वहाँ पर दर्द करना, इस प्रकार की परेशानियाँ खड़ी करती है। तो वो प्रेत की तो वो जगह है, वो अलग अलग होती है, ठीक है। और वो इन्हीं जगहों पर बैठता है। जैसे मैंने आपको बताया, कंधों पर बैठ जाएगा, गर्दन पर बैठ जाएगा, सिर पर बैठ जाएगा और उसके बाद में आपके घुटनों पर, पेट में बैठ जाएगा, कमर पर बैठ जाएगा, पैर में बैठ जाएगा, चलने नहीं देगा आपको, कुछ सोचने नहीं देगा, आप कुछ करेंगे करने नहीं देगा, कुछ चाहेंगे और चाहेगा करवाएगा करवाएंगे कुछ और तो कुछ और हो जाएगा काम। इस प्रकार से ही वो आपकी बुद्धि को खराब करके रखता है। अब होता क्या है, अब आप पूजा पाठ करते हैं तो सकारात्मक शक्तियों आपकी तरफ आकर्षित होती है, भगवान की शक्तियाँ, देवी देवताओं की शक्तियाँ आपकी तरफ आकर्षित होती है, उनके अंश आप तक आते हैं। वो जो अंश होते हैं ना, आप इस प्रकार से समझ सकते हैं जैसे पानी की बूंद, पानी की बूंदें, बारिश की बूंदें आपके शरीर पर गिरते हैं, उसी प्रकार वो अंश की बौछार, जो बौछार है वो आपके शरीर पर होती है, आपकी आत्मा पर है वो बौछार है। जिस प्रकार बारिश की बौछार पूरे शरीर को भिगो देती है, उसी प्रकार से भगवान की पूजा करने से बौछार, दिव्य बौछार आपके पूरे शरीर, पूरी आत्मा को भिगो देती है। और जहाँ पर भी वो बैठा है, अगर वो घुटने में बैठा है, पैरों में बैठा है, कंधे पर बैठा है, पेड़ों पर बैठा है, जहाँ पर भी वो बैठा है, उसको पीड़ा होने पीड़ा शुरू हो जाती है, उसको दिक्कत होने होनी शुरू हो जाती है। उस स्थान पर उस प्रेत को दिक्कत होनी शुरू हो जाती है। अब क्या करता है वो प्रेत, वो प्रेत आपको दर्द देना स्टार्ट कर देता है, दर्द करता है। वो कोशिश करता है कि आपके जब वो रुकवा पाए आपकी पूजा, ठीक है, प्रेत पूरा कोशिश करेगा कि आपका पूजा रुकवा दे, आपकी विमुख कर दे, आप पूजा ही ना कर पाए। इस प्रकार से वो सिचुएशन क्रिएट कर देगा, कर देता है कि वो उस दर्द को इतना बढ़ा देता है कि आप ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि यार जब भी पूजा मैं करता हूँ या करती हूँ तब भी मैं मेरे को परेशानी होती है। और तब जब भी होती है जब मैं पूजा कर करता हूँ या करती हूँ। कभी आपने ये सोचा है कि पूजा जब आप करते हैं तो आप भगवान की पूजा कर रहे हैं और भगवान कभी आपको दर्द नहीं दे सकते हैं। तो आपको ये सोचना होगा कि कहीं ना कहीं आपके शरीर में कोई प्रेत है, ऐसा बैठा हुआ है जिसको पीड़ा होती है, जिसको परेशानी होती है आपके पाठ करने से, आपके पूजा करने से, आपके जप करने से उसको परेशानी होती है। और जब उसको परेशानी होती है तो वो आपको परेशान करने की कोशिश करता है, वो अपनी पूरी शक्ति लगा देता है आपको दर्द देने में, आपको दर्द को जितना हो पाए उतना बढ़ाने की कोशिश करता है। पर क्योंकि आप 10 मिनट पूजा करते हैं, आधा घंटा पूजा करते हैं तो उस जो प्रेत होता है उसकी शक्ति उतनी ही कम होती चली जाती है। अगर आप ज़्यादा करेंगे तो धीरे धीरे उसकी शक्ति और ज़्यादा कम होती चली जाए जाएगी। अगर आप पूजा में, जो मैंने कई बार आ, आपको बताई हूँ, पूजा में कुछ ऐसे कार्यों को करते हैं जिससे सकारात्मक ऊर्जा की वृद्धि आपके शरीर में होती है और तो सकारात्मक ऊर्जा की वृद्धि होगी तो नकारात्मक ऊर्जा और कम होती चली जाएगी। तो सकारात्मक ऊर्जा जैसे कैसे, जैसे आप हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं, बजरंग बाण का पाठ करते हैं या श्री हनुमान अष्ट अष्ट का पाठ करते हैं, तो आप एक गिलास, जिस समय आप पाठ करते हैं तो एक गिलास पानी रखिए बगल में, एक गिलास पानी रखिए और जब भी आपका पाठ पूर्ण हो जाए तो उसमें तीन फूक मारिए, पानी में तीन फूक मारिए, उस पानी को हर जगह छिड़क दीजिए, अपने ऊपर छिड़क लीजिए और पानी को पी जाइए, ठीक है। देखेंगे कि वो नकारात्मक शक्ति आपके शरीर में जो प्रेत बैठा हुआ है वो उसको इतना पीड़ा, इतनी भयंकर पीड़ा होगी कि वो उस स्थान में आपको दर्द देना ही देना बंद कर देगा, दे ही नहीं पाएगा, क्योंकि वो कमज़ोर पड़ जाता है, पड़ता है और चला जाएगा, आपको दर्द नहीं देगा। जब भी आप पूजा पाठ करते हैं और अगर आपके शरीर में कोई प्रेत है तो सबसे पहले उसके साथ काम क्या होता है, वो कमज़ोर होता चला जाता है। तो जिसके साथ ऐसा होता है, जो पूजा, जो माता के भक्त होते हैं ना, उनको वह एहसास होता है ये दर्द। तो उनके लिए मैं बता रही हूँ कि जब भी पूजा करें ना तो एक गिलास पानी रख कर ज़रूर पूजा करें, ठीक है। और आगे बात करती हूँ कि और क्या होता है, वो प्रेत इतना कमज़ोर हो जाता है कि फिर वो आप पर अटैक ही नहीं कर पाता, आपके दर्द को नहीं बढ़ा पाता, आपको परेशान नहीं कर पाता है। अगर आप लगातार पूजा बढ़ाते चले जाते हैं और एक ऐसा समय आता है जब वो बिल्कुल बिल्कुल निढाल हो जाता है। जिस प्रकार किसी व्यक्ति के हाथ पैर कट जाते हैं तो वो किसी लायक नहीं रहता, उसी प्रकार उसकी शक्ति का अंश जो है वो ख़त्म हो जाता है और एक सकारात्मक ऊर्जा आपके पूरे शरीर को घेर लेती है, जिससे कि वह प्रेत आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाता है। तो यह भी एक बहुत ही बारीकी जानकारी है, बारीकी से मैंने आपको बताया है कि कोई प्रेत कैसे आपको दर्द बढ़ाता है, कैसे आपको परेशान करता है और किस प्रकार जब आप पूजा करते हैं तो पूजा के समय आ, आपको दर्द आपके आपको बढ़ जाते हैं आपके दर्द, तो यह सबसे बड़ा कारण होता है। तो अगर आप चाहते हैं कि उस प्रेत को नाश करे, उस प्रेत को नाश करे तो प्रभु का गुणगान करे, करना क्या है, ठीक है।
सुबह शाम आप पूजा करते हैं, आप आप आधा घंटा पूजा कीजिए, एक घंटा जितना ज़्यादा करेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा। और मानसिक जप करें, जो मंत्र आपके इष्ट से जुड़ा मंत्र है, चाहे आप भगवान शिव की पूजा कर रहे हैं तो ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप मानसिक रूप से जाप करें। कुछ भी आप कर रहे हैं, आप खा रहे हैं, पी रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आप मानसिक जप कीजिए, उसको उसका चलते फिरते, उसमें चलते फिरते मानसिक जप जप कीजिए। उसका <clears throat> उसका साथ ही अगर आपके जो माता दुर्गा आपके इष्ट हैं तो ओम धूम दुर्गाय नम मंत्र का जप कीजिए, ठीक है। या फिर बीज मंत्रों का जप भी आप करते हैं, जैसे माता काली का क्रीम बीज मंत्र है तो उसके बीज मंत्र माता काली के क्रम मंत्र का आप वो कीजिए, मंत्र जप कीजिए। आपको सभी देवताओं की मंत्र आ, आपके गले पे मिल अति किताब मार्केट में मिल जाएगा, ठीक है। आपको कोई दुख नहीं दे पाएगी, आपको परेशान नहीं कर पाएगा और धीरे धीरे उस शक्ति के अंश खत्म होने शुरू हो जाएंगे। अंश मैंने आ, आपको बता दिया है अंश क्या होता है। जैसे उदाहरण के लिए मैं बता दूं कि छोटे छोटे टुकड़ों से पंजल का नाम आपने सुना होगा, पजल सुना होगा। छोटे छोटे टुकड़ों से एक पजल बनती है, तो पजल जो है फिर वो एक आकृति बन जाती है। तो वो जो छोटे छोटे टुकड़े हैं वो अंश होते हैं। तो ये जब देवी शक्ति आपके शरीर में प्रवेश करती है तो ये उस नकारात्मक शक्ति के ही अंश को खत्म करती है, जिससे वो आकृति की ही खत्म हो जा जाए और जितने अंश इसके मरते हैं, खत्म होते हैं, उतने ही आपको आराम मिलता है, मिलना शुरू हो जाता है आराम। और एक ऐसा समय आता है जब आपकी लगातार जबस के कारण वो शक्ति के अंश बिल्कुल खत्म हो जाते हैं, एक भी नहीं रहता है, जो फिर आपको किसी प्रकार का नुकसान नहीं कर पाता है, ना ही दोबारा आपके शरीर में प्रवेश कर पाता है। तो मुझे आशा है यह जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपके काम की होगी। अधिक से अधिक लोगों को इस वीडियो को शेयर कीजिए आप, ताकि अधिक से अधिक लोगों को तक ये जानकारी जाए और जिनके साथ ऐसा हो रहा है, क्योंकि कई लोग ने कमेंट किया है, लगभग मेरे फेसबुक में भी कमेंट किए हैं, तो इसी तरीके से कि दर्द बढ़ जाते हैं, ठीक है। जब हम पूजा करते हैं तो उन लोगों को तक यह वीडियो पहुँचे और जिनका ऐसा प्रश्न होता है उन लोगों तक भी यह जानकारी जाए, ताकि उनको भी इससे फ़ायदा हो, ठीक है। बाबा भोलेनाथ की कृपा, माँ दुर्गा की कृपा आप लोग पर सदा सर्वदा बनी रहे। अब अब मिलती हूँ आप लोग से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय माता रानी।